Hello everyone, welcome to mim skin care. आज मैं कायामाया आयुर्वेद की तीन एसेंशियल ऑयल की रिव्यू करूंगा। नंबर वन है tea tree essential oil, number दो में है रोजमेरी एसेंशियल ऑयल और नंबर तीन में है lavender essential oil. Number one tea tree essential oil. Tea tree oil ये आपके चेहरे को स्वस्थ रखने के लिए बखूबी काम करता है। ये न केवल त्वचा की विभिन्न समस्या को ठीक करता है, बल्कि ये चेहरे की कार्यकलाप के लिए भी बहुत ही अच्छा काम करता है। जानिए त्वचा की देखभाल के लिए कैसे उपयोगी है ये टी ट्री ऑयल। टी ट्री ऑयल एक प्रकार के एसेंशियल ऑयल है। जैसे जैसे सौंदर्य की दुनिया में आवश्यक ऑयल का उपयोग पिछले कुछ वर्षों में बढ़ा है, चाय की पेड़ का तेल अधिक लोकप्रिय हो गया है। यहाँ तक कि इस टी ट्री ऑयल का इस्तेमाल विभिन्न फेस पैक और अन्य सौंदर्य प्रसाधनों में भी यूज़ किया जाता है। एक प्राकृतिक मॉइस्चराइजर के रूप में कार्य करता है। इस टी ट्री ऑयल को अपनी त्वचा पर लगाए। आप सोच सकते हैं कि इस गर्मी में आपके चेहरे पर एक अलग मॉइस्चराइजर का उपयोग करने की कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन ये विचार गलत है। गर्मी में भी स्किन ज़्यादा ड्राई और डैमेज होता है। इससे छुटकारा पा सकते हैं इस टी ट्री ऑयल की मदद से। चेहरे की त्वचा भी अच्छी रहेगी। आप इस टी ट्री ऑयल का इस्तेमाल मेकअप शुरू करने से पहले भी कर सकते हैं। मेकअप बेस बनाने समय इस तेल का इस्तेमाल करें। टू रोजमेरी एसेंशियल ऑयल हमारे शरीर पर स्ट्रेच मार्क की निशान कई कारणों से हो सकता है। गर्भावस्था के दौरान लगभग सभी के पेट पर कम या ज़्यादा स्ट्रेच मार्क हो जाते हैं। स्ट्रेच मार्क कुछ अन्य कारणों से भी हो सकते हैं। ऐसे दाग आसानी से नहीं मिटते, लेकिन आपको ये जानकर खुशी होगी कि रोजमेरी का ऑयल आपकी इस समस्या का समाधान कर सकता है। बालों का झड़ना कम करता है। रोजमेरी का ऑयल बालों के झड़ने को कम करने में बहुत ही अच्छा काम करता है। आप इस आवश्यक ऑयल का उपयोग बालों की देखभाल करने वाले किसी भी हेयर पैक के साथ यूज़ कर सकते हैं। रोजमेरी एसेंशियल ऑयल से स्कैल्प की मसाज करने से स्कैल्प में ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है, बालों की रोम मजबूत होता है, नए हेयर उगते हैं और बालों के प्राकृतिक काले रंग को भी बरकरार रखने में भी मदद करता है। रोजमेरी ऑयल को मॉइस्चराइजर के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है। चेहरे साफ करने के बाद टोनर लगाए, फिर अपने हाथों में थोड़ी मात्रा में रोजमेरी ऑयल ले, इसे अपने चेहरे पर लगाए, धीरे धीरे मालिश करें। ये आपकी त्वचा को नमी प्रदान करता है, आपकी त्वचा की सेबम उत्पादन को नियंत्रित करता है, ओपन पोर्स का खतरा भी कम हो जाता है और मुहासे भी बिल्कुल ठीक हो जाता है। इस तेल में एंटीबैक्टीरियल और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं जो मुहासों को ठीक करने में मदद करता है। रोजमेरी ऑयल में विटामिन ए और विटामिन सी होता है जो त्वचा को ग्लोइंग बनाने में मदद करता है। विटामिन सी त्वचा के दाग धब्बे को मिटाने में भी मदद करता है और त्वचा को इंस्टेंट ग्लो देता है।
Number three, lavender oil. Skin care में इसका इस्तेमाल काफ़ी पॉपुलर है। यह असमान स्किन टोन को ठीक करने का काम करता है। ये रिंकल्स को कम करने में मदद करता है। लेवेंडर का ऑयल बैक्टीरिया को मारता है। ये आपके चेहरे पर होने वाले मुहासों को ठीक कर सकता है। ये मुहासे की खतरे को पूरी तरह से कम कर सकता है। बंद रोमछिद्रों को खोलता है। मुंह में सूजन को कम करने में भी मदद करता है। लेवेंडर एसेंशियल ऑयल में एंटी फंगल गुण होता है, जो स्किन की विभिन्न संक्रमण और त्वचा की समस्या को ठीक कर सकती है। त्वचा पर खुजली और दाने को भी ठीक कर सकता है। ये एक्जिमा को भी ठीक कर सकता है और त्वचा की सूजन को कम कर सकता है। lavender essential oil में सूजन रोधी गुण होता है, जो आपकी त्वचा की जलन को कम करने में मदद करता है। ये त्वचा की जलन या खुजली को कम करने में भी मदद करता है। ये सनबर्न को भी ठीक कर सकते हैं। एलोवेरा जेल में लेवेंडर का ऑयल मिलाकर शरीर पर लगाए, सनबर्न ठीक हो जाएगा। वीडियो की एंड में मैं यही कहूँगा कि इसे बाहरी रूप से प्रयोग करें, बच्चों से दूर रखें, आंखों की सीधे संपर्क में ना लाए। कुल मिलाकर मुझे इसकी पैकेजिंग काफ़ी अच्छी लगती है और मुझे प्रोडक्ट का उपयोग करने से बहुत ही लाभ हुआ है।